Dosto Aaj Ki Is Video में हम बात करेंगे सीआरपीएफ की तरफ से जो नई बहाली आ रही है एसआई और एएसआई के लिए, इसके लिए आप फॉर्म को कैसे अप्लाई कर पाएंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में लाइव दिखाई जाएगी। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें और चाहते हैं इस प्रकार की और भी अपडेट आप तक पहुंचती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। इससे जुड़ी पूरी जानकारी सीआरपीएफ के ऑफिशियल Website पर भी आकर आप जान सकते हैं, या आप चाहे तो Online Update STM dot in का ऑफिशियल Website पर विजिट कर कर लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा CRPF SI and ASI recruitment 2023, जिस पर क्लिक करके इससे जुड़ी पूरी जानकारी आप यहां से समझ सकते हैं। अगर आप जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल है आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये जो बहाली होने वाली है ग्रुप बी और ग्रुप सी लेवल की बहाली है और सैलरी काफ़ी अच्छी खासी है। आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी 35,400 से लेकर 1,12,400 तक होने वाली है और ग्रुप सी में आपकी 29,200 से लेकर 92,300 तक की आपकी जो है सैलरी होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है ये पूरी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी और इससे जुड़ी पूरी जानकारी इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को भी आप यहाँ से डाउनलोड कर कर पूरी जानकारी आप यहाँ से देख सकते हैं। आइए समझते हैं कि कैसे आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन अप्लाई का, जिस पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का Website खुलेगा, जहां पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखेंगे आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है आज से ही स्टार्ट हुई है, तो यहाँ पर आप उसकी डेट देख सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है टू रजिस्टर, आप इसके सामने क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलता है, जिसमें सबसे पहले आपको पोस्ट का नाम सेलेक्ट करना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। इसके लिए इसी Website पे देखेंगे एडवर्टीजमेंट का जो ऑप्शन मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप यहां पर देख पाएंगे कि किस पोस्ट के लिए आपकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है। तो यहाँ पर बहुत सारे पोस्ट है जिसमें आप अलग-अलग क्वालिफिकेशन अगर आप रखते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। 10वीं के पास कोई डिप्लोमा भी अगर आप किए हुए हैं इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो टेक्निकल का पोस्ट है जिसमें 10वीं पास होनी चाहिए, साथ ही साथ 3 सालों का कोई डिप्लोमा रेडियो इंजीनियरिंग में किए हैं तो वो कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या बीएससी डिग्री लिए हुए हैं वो कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है। तो यहाँ पर आप आकर एक बार देख लीजिएगा, अपने पोस्ट के अकॉर्डिंग आप अलग-अलग पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट कोड देखने को मिलेगा, आप अपना नाम मेंशन करेंगे, मोबाइल नंबर मेंशन करेंगे, मोबाइल नंबर को कंफर्म करेंगे, अल्टरनेट नंबर है तो डालेंगे, अन्यथा इसको ब्लैंक छोड़ना है। नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर जो भी आपका ईमेल आईडी होगा उसको डालेंगे, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है, यहाँ पर आपको टी करना है, फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आप देखेंगे इस कैप्चा कोड को फिल करना है, एक ऑप्शन मिलता है री वेरीफाई का, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब आपने जो जानकारी फिल किया है उस जानकारी को एक बार क्या करना है, यहाँ से मिलान करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पर क्लिक करना है।
यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है I agree का, जिस पर क्लिक करना है। इस प्रकार आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है वो पूरा होता है और यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल जाता है। इसको नोट डाउन करके रखेंगे। यहाँ से इसको क्लोज करना है आपको और ऊपर में एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है गो टू एप्लीकेशन का। सिंपली क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा, जिसमें सबसे पहले आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ के लिए कैलेंडर मिलता है। यहाँ से क्या करना है, सबसे पहले आपका जो भी ईयर होगा ईयर को सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका मंथ होगा सिलेक्ट करेंगे और जो भी डेट होगा उसको सिलेक्ट करेंगे। इस प्रकार आपका एज काउंट हो जाएगा। यहाँ पर आपको नेशनलिटी बताना है, I am citizen of India को सिलेक्ट करेंगे। आपका जो भी कैटेगरी होगा कैटेगरी को आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके अलावा पर्सनल डिटेल में आपकी कुछ जानकारी पहले से फिलअप रहेगी, जिसमें आपको father's name mother's name mention करनी है। फिर आप नीचे देखेंगे आपका जो टेस्ट सिटी है उसका प्रेफरेंस यहाँ सेलेक्ट करना है, जिसके लिए सबसे पहले आपको स्टेट बतानी है कि किस स्टेट में आप इसका प्रेफरेंस देना चाहते हैं। उस स्टेट के अकॉर्डिंग जो भी सिटी होगा वो सिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यहाँ से अलग अलग कम से कम आपको क्या करना है कि तीन प्रेफरेंस आपको देना ही है। तीन प्रेफरेंस आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। फिर आपको क्या करना है, नीचे आना है। यहाँ पर पूछा जाता है कि अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो एस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। कुछ एडिशनल जानकारी आपसे पूछी जाती है, वो आपको बतानी है। यहाँ पर पूछी जाती है कि अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है तो आप उसकी जानकारी बताएंगे। यस करेंगे तो उससे रिलेटेड कुछ जानकारी बतानी है कि ज्वाइनिंग डेट आप बताइए। अगर नहीं है तो सिंपली नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। उसके अलावा ये उनके लिए है जो दंगे हुए थे उन्नीस सौ चौरासी में, उनमें अगर आपके परिवार के कोई व्यक्ति मरे हुए थे तो उनकी जानकारी यहाँ पर आप यस करके बता सकते हैं, अन्यथा आप नो पे क्लिक करेंगे और यहाँ से सेव वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। आपका जो भी एड्रेस होगा आप एड्रेस मेंशन करेंगे। जैसे आप एड्रेस वन में आप अपना विलेज को भी मेंशन कर सकते हैं, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस मेंशन कर सकते हैं। जो भी आपका कंट्री होगा कंट्री को सेलेक्ट करेंगे, साथ ही साथ जो भी आपका राज्य होगा उसको सेलेक्ट करेंगे और जो भी आपका जिला होगा जिला को चयन करेंगे। उसके अकॉर्डिंग आपका जो पिन कोड होगा उसको डालेंगे। उसके अलावा आपका जो एड्रेस होगा एड्रेस की जानकारी आप यहाँ से फिल करेंगे। आपका जो भी करस्पॉन्डेंस परमानेंट सेम है तो इस पर टिक करेंगे, ये ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। अगर अलग अलग है तो उस केस में यहाँ पर नो करेंगे और मैनुअली ये जो जानकारी है आपको फिल करनी है, सेव करना है, फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल और एक्सपीरियंस की डिटेल पूछी जाती है, जिसमें सबसे पहले मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ आपने जिस भी बोर्ड से पास आउट किया होगा उस बोर्ड का नाम मेंशन करेंगे और किस ईयर में आपने पास आउट किया है वो ईयर को आप पासिंग ईयर के रूप में चुनेंगे। साथ ही साथ आपने जो इंस्टीट्यूट से पास किया है उसका नाम क्या था, मतलब कि टेंथ आपने जिस स्कूल से पास किया था उस स्कूल का यहाँ पर क्या करेंगे, अपना नाम मेंशन कर देंगे। फिर यहाँ पर आपसे बोली जाती है कि आपका जो नंबर है वो किस प्रकार था, परसेंटेज सीजीपीए उसकी जानकारी देंगे। और यहाँ पर बोली जाती है कि आपको कितना अंक प्राप्त हुए हैं वो प्राप्तांक में ऑब्टेन में वो बताएंगे और कुल मार्क्स में आप अपना जो है टोटल मार्क्स बताएंगे, ऑटोमेटिक परसेंटेज आएगा। इसी अकॉर्डिंग क्या करेंगे, इंटरमीडिएट की भी जानकारी आप मेंशन करेंगे और अगर आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उसमें ग्रेजुएशन मांगी जाती है, तो ग्रेजुएशन की भी जानकारी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे कि इसके लिए जो आपकी डिग्री है किस इंस्टीट्यूट से है, साथ ही साथ कौन सा सब्जेक्ट आपका था। उसके अलावा यहाँ पर आपको बोली जाती है कि आप बताइए कि कब आपका जो इस डिग्री को आपने कब पास किया है और पासिंग ईयर आपको यहाँ पर बतानी है, तो आप उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे। उसके अलावा आपकी जो नंबर है किस प्रकार है उसकी जानकारी देंगे, कितने नंबर आपको प्राप्त हुए हैं और कुल कितने का था उसकी जानकारी आप यहाँ पर देंगे, तो ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद सेव करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करनी होगी जिसमें आपका पासपोर्ट साइज फोटो होगा, सिग्नेचर होगा, टेंथ का जो भी सर्टिफिकेट या मार्कशीट है उसको अपलोड करेंगे, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट या मार्कशीट अपलोड करेंगे और साथ ही साथ ग्रेजुएशन का भी आपको डिग्री और सर्टिफिकेट अपलोड करनी है, अपनी कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करनी है। अब इसके लिए गाइडलाइन क्या है यहाँ पर देखेंगे, ये आपको एक इस प्रकार का ऑप्शन मिलता है जिस पर आप कर्सर ले जाएंगे तो पूरी गाइडलाइन आ जाती है कि फोटोग्राफ जो आपकी होनी चाहिए 50 से 100 केबी के बीच होगी, जेपीजी फॉर्मेट में होगी और इसका जो आपका डायमेंशन है 200 डीपीआई में होनी चाहिए, वो आपको बताई गई है। इसी अकॉर्डिंग आपका जो है टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो अगर मान लीजिए आपका सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों है तो आप दोनों को एक ही पीडीएफ में कन्वर्ट कर कर आप जो है ए सौ के बी से एक के बी के बीच में पीडीएफ फॉर्मेट या जेपीजी फॉर्मेट में आप इसको अपलोड कर सकते हैं। इसी प्रकार सभी गाइडलाइन को फॉलो करेंगे और पेमेंट डिटेल आएगी कि अगर आप पे पेमेंट अगर लागू होता तो देखने को मिलेगा, अन्यथा ये देखने को नहीं मिलेगा। आपको डिक्लेयर करना है, कैप्चा कोड को डालना है, यहाँ से आपको क्या करना है प्रीव्यू पहले करना है, फिर आपको सबमिट पर क्लिक करना है। इस प्रकार देखेंगे फोटोग्राफ आपका अपलोड हो जाता है और यहाँ से इसको क्लोज करना है। जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करते हैं उसका यहाँ से प्रीव्यू भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर I agree करना है, फिर आपको नीचे में थोड़ा सा वेट करेंगे तो इस प्रकार देखेंगे आपका जो फॉर्म है सक्सेसफुल फाइनलाइज होता है। आप यहाँ से क्लोज वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और आप इसका जो प्रिंट है यहीं पर क्लिक करके इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। इस प्रकार आप सभी कैंडिडेट सीआरपीएफ में जो एसआई और एएसआई के लिए जो फॉर्म निकाली गई है जिसके लिए आवेदन कर सकते हैं। मैं आशा करता हूं यह video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाली सारी अपडेट की जानकारी के लिए। धन्यवाद।